इस वीडियो में प्यास तो हम लोग पढ़ने वाले class 10th मासिक परीक्षा में प्यास तो जो सितंबर में आपका होने वाला है 24 तारीख का साइंस का वायरल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मेरे प्यास तो सेम टू सेम आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन आपको हम बार बार बोलते हैं प्यास तो कि ये सारा क्वेश्चन आप याद कीजिएगा, ठीक ना। मेरे प्यास तो चीट पुर्जा बना के अगर एग्जाम में लिख दीजिएगा आपको कोई फायदा नहीं होगा, याद कर लीजिएगा प्यास तो एग्जाम के बहाना से ही अगर दस क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन आप याद कर लेते हैं तो यही सब क्वेश्चन तो प्यास तो फरवरी में जो आपका फाइनल एग्जाम होगा उसमें भी रहेगा, तो आपको काम कर जाएगा, ठीक ना मेरे भाई। तो आप वादा कीजिए कि सर जी हर एक क्वेश्चन को हम याद करेंगे और हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है प्यास तो आपके एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा मेरे प्यास तो। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, कार्बन डाइऑक्साइड और जल अभिक्रिया करता है प्यास तो उत्प्रेरक के रूप में कौन है? सूर्य प्रकाश और क्लोरोफिल। तो देखिए ग्लूकोज का निर्माण और ऑक्सीजन का निर्माण है, तो ये किस प्रकार का अभिक्रिया है? आपको याद होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड और जल अभिक्रिया करके ग्लूकोज का निर्माण करेगा तो ग्लूकोज किसमें बनता है? प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया में, ठीक है प्यास तो। तो option number C is the right answer. Second number question है, जल में घुलनशील क्षार को क्या कहते हैं? जल में घुलनशील क्षारक को क्या कहते हैं? तो वो क्षार ही कहते हैं, जो जल में घुल जाता है प्यास तो उसे क्षार ही कहते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। आधुनिक आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों की संख्या क्या कहलाती है? प्यास तो आपको बार बार हम रटवाएं कि ये क्वेश्चन एग्जाम में भी आपको आएगा। देखिए क्षैतिज का मतलब होता है कि जमीन पे लेटा हुआ, और ऊर्ध्वाधर का मतलब होता है प्यास तो खड़ा। तो आप याद कीजिए वर्ग के रूप में हम बताए थे कि ऊर्ध्वाधर कितना होता है 18, और ठीक है, और क्षैतिज कितना होता है प्यास तो, तो 7। तो याद रखिएगा क्षैतिज कतारों को क्या कहते हैं? आवर्त कहते हैं, ठीक है, और ऊर्ध्वाधर को वर्ग कहेंगे। एकदम रट लीजिए, एग्जाम में आपको आने वाला है प्यास तो, और मेन एग्जाम में भी आएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, अभिक्रिया जेड एन ओ है और सी ओ, और Z N plus C O कौन सा उपचयित होता है? आपको बताना है प्यास तो। तो देखिए उपचयित होना, तो ध्यान दीजिएगा जेड एन ओ, क्योंकि यहाँ से प्यास तो ऑक्सीजन को क्या हो गया, विस्थापित हो गया, तो जेड एन ओ क्या क्या होता है, उपचयित होता है। चलिए आगे देखते हैं प्यास तो, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाले धातु, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन प्यास तो, जो एग्जाम में भी आपको पूछे जाते हैं। कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाले धातु याद कीजिए प्यास तो, बहुत बार हम आपको क्लास में करवाए हैं पारा। और ऐसी धातु की बात करेगा तो क्या होगा, ब्रोमीन, ठीक ना, ये सब आपको याद होना चाहिए। फिर प्यास तो अगर बात कर दिया जाए कि कौन सा ऐसा धातु है जो चमकीला होता है, तो याद रखिए प्यास तो आयोडीन। और कौन सा ऐसा धातु है जो विद्युत के सुचालक होता है, तो ग्रेफाइट। हर एक क्वेश्चन आपको याद रखना है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 6, रक्त क्या है? बहुत बार हम आपको कराएं कि रक्त क्या है, एक तरल संयोजी ऊतक है, और रक्त का पीएच मान आप लोग कमेंट करके मुझे बता दीजिए। सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, मूत्र का पीला रंग प्रायः तो किस वर्ण के कारण होता है? जैसे पेड़ पौधे के पत्तियां हरा होता है, किसके कारण? क्लोरोफिल के कारण। तो इसका मूत्र का प्रायः तो कभी कभी देखते होंगे कि रंग उसका पीला होता है, वो किसके कारण? यूरोक्रोम के कारण। Option number C is the right answer, urochrome के कारण, ठीक है। गंध आता है यूरिया अमोनिया के कारण।
एट नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उभयलिंग जंतु है? उभयलिंग जंतु आपको बताना है एट का फटाफट। तो सर जी केचुआ, केचुआ इज द राइट आंसर, ठीक है प्यास। तो चलिए, निम्न में से कौन सा सर्वभक्षी है? सर्वभक्षी नाम में लग रहा है प्यास तो सर्वभक्षी, तो बताइए। तो सर जी तेल चट्टा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दसवां नंबर क्वेश्चन, एक अपसारी दर्पण जल में डुबोने पर किस दर्पण की तरह व्यवहार करेगा? देखिए सबसे पहले अपसारी का मतलब है तो अवतल दर्पण, ठीक है, इतना याद रखिएगा। तो वो किस दर्पण की तरह व्यवहार करेगा फटाफट बता दीजिए दस का। तो सर जी वो उत्तल के तरह करेगा पानी में डुबाने के बाद, ठीक ना, याद रखिएगा कॉन्वेक्स मिरर की तरह। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, हजामती दर्पण की क्रिया सही होने पर उचित शर्त क्या है? हजामती दर्पण में प्यास तो सबसे पहले तो अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, ये भी आपसे पूछ देते, दिया जाता है एग्जाम में कि हजामत के रूप में किस दर्पण का उपयोग करते हैं, अवतल। और इसमें प्यास तो सबसे सही उचित शर्त क्या है? तो याद रखिएगा प्यास तो बड़ी वक्रता त्रिज्या। देखे होंगे घर में जो हम लोग का मिरर, मिरर होता है प्यास तो वो अवतल ही होता है, तो उसमें हम लोग का चेहरा थोड़ा बड़ा बड़ा दिखता है, ठीक है, याद रखिएगा। बारह नंबर क्वेश्चन प्यास तो कि विद्युत फ्यूज आधारित है, विद्युत फ्यूज आधारित है तो धारा के उष्मीय प्रभाव पे, याद रखिएगा मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, एग्जाम में तो आ ही रहा है मेरे पास, तो आपका बोर्ड वाला एग्जाम में आएगा। हम बार बार बोल रहे हैं कि बोर्ड के एग्जाम अगर तैयारी करना चाहते हैं, आपको पास टाइम कम है, सर जी हम अभी तक नहीं पढ़े हैं, क्या पढ़े ऐसा कि मेरे पास तो एग्जाम में बहुत अच्छा नंबर आ जाए, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। पास तो हम एक गेस क्वेश्चन देते हैं मेरे भाई, जो हंड्रेड परसेंट एकदम आने की गारंटी लेते हैं, एग्जाम में आपका आएगा, ठीक ना। चलिए प्लस में प्रतिदिन लाइव क्लास होता है, तो आप लोग चैनल पे पहली बार आएंगे तो जरूर जुड़ जाइएगा, आठ बजे पीएम से लाइव होता है, ठीक ना। मेरे पास तो हम वही चीज़ पढ़ा रहे हैं जो एग्जाम में आए। हम बार बार बोल रहे हैं कि हम आपको एक टीचर की तरह ना एक स्टूडेंट की तरह पढ़ाएंगे। मुझे पता है कि एक स्टूडेंट को कितना याद होता है और वो ऐसा वही क्वेश्चन याद कराया जाए जो एग्जाम में आ जाए। सौर ऊर्जा सीधे विद्युत बदलने वाली युक्ति को कहते हैं। सौर ऊर्जा को प्यास तो सीधे सीधे विद्युत ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति को कहते हैं, तो सौर cell. Option number D is the right answer. चौदह नंबर देखिए, एक उत्तल लेंस के निचले भाग कागज से चिपका देने पर प्रतिबिंब बनेगा। फटाफट कमेंट कीजिए प्यास तो इसका क्या होगा, ठीक है, तो याद रखिएगा प्यास तो चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कम चमकीला बनेगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, अपवर्तनांक का रंग निर्भर करता है, अपवर्तनांक का रंग निर्भर करता है, फटाफट कमेंट करके बताइए मुझे। तो सर जी वर्ण विक्षेपण पे, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण विक्षेपण प्रदर्शित करता है, बताइए। तो वर्ण विक्षेपण प्रकाश तो आप देखे होंगे कि एक सर जी एक प्रिज्म होता है और एक सूर्य का प्रकाश से सात रंगों के विभक्त करता है, कौन जी, प्रिज्म, यानी option number C is the right answer. अब ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि प्रिज्म के कितने सतह होते हैं, याद रखिएगा पांच सतह होते हैं, कई बार एग्जाम में पूछा गया है।
थायरॉक्सिन हार्मोन संश्लेषण से निम्नलिखित में से किसका होना आवश्यक है? थायरॉक्सिन में प्यास तो आपको याद कीजिए, थायराइड ग्रंथि से निकलने वाला थायरॉक्सिन हार्मोन है। और ये कब होता है प्यास तो? तो जब आयोडीन की कमी से, याद कीजिए कौन सा रोग होता है, गलगंड या घेघा रोग, तो वही मेरे प्यास तो थायरॉक्सिन निकलता है थायराइड ग्रंथि से। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन, ग्लूकोज का आणविक सूत्र, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन एग्जाम में आपको छपेगा मेरे भाई, एकदम लिख के ले लीजिए। तो याद रखिएगा सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, यहीं पे चीनी की बात किया जाए तो सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ठीक ना। हर एक चीज़ को आप कनेक्ट करके रखिएगा। ये मेरे पास तो एल्कोहल के हो गया, ये हम लोग का सल्फ्यूरिक अम्ल के हो गया, और ये किसी का नहीं है। आगे देखते हैं, ग्रीन हाउस गैसों का सबसे अधिक उत्सर्जन निम्नलिखित में से किसका उपयोग होता है? ग्रीन हाउस गैसों में प्यास तो सबसे अधिक उत्सर्जन किस गैसों का उपयोग होता है? फटाफट बताएंगे उन्नीस नंबर का। तो याद रखिएगा जीवाश्म ईंधन में, जीवाश्म ईंधन, ठीक है। एक ग्रीन हाउस गैस के नाम बता दीजिए तो कार्बन डाइऑक्साइड, याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, तो मेरा मकसद है आपको ये एग्जाम तो स्कूल वाला ऐसे ही है, मजाक है, आप लिखिए चाहे ना लिखिए कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन हाँ अपना मूल्यांकन जांचिए कि सर जी नौ महीना बीत गया, हम जहाँ से पढ़े हैं वहाँ से क्या सीखे हैं, क्या एग्जाम में आपसे बन रहा है, एग्जाम में नहीं बन रहा है प्रश्न तो आपको एक अच्छे गाइडेंस की ज़रूरत है और सिलेक्टेड क्वेश्चन पढ़ने की ज़रूरत है। देखिए प्रश्न, तो हम बार बार बोल रहे हैं कि आप इतना क्वेश्चन पढ़े हैं और सीखे इतना, तो क्या फ़ायदा। मेरे पास तो आपको हम इतना ही पढ़ाएंगे और इतना अगर आप सीख जाइएगा तो आपका एग्जाम में सारा यहीं से आने वाला है। तो सिलेक्टेड पढ़िए जो एग्जाम में आता है, इसी को तो स्मार्ट वर्क बोलते हैं, ठीक ना। मेहनत तो सब करते हैं लेकिन कम समय में अच्छा नंबर लाना है तो मेरे पास तो एक अच्छा गाइडेंस होना चाहिए। हम अपने पिछले छः साल के अनुभव से हम आपको कहते हैं कि हम जो क्वेश्चन देते हैं वही क्वेश्चन एग्जाम में आता है। तो अगर आप जुड़ना चाहिए मेरे पास तो ज़रूर जुड़िएगा, दो सौ उनचास रुपया कोई ज़्यादा नहीं है, ठीक ना मेरे भाई। समझिए कि बुक किनिएगा इतना में, इतना में बहुत सारा चीज़ हम आपको करवा रहे हैं और हर चीज़ का पीडीएफ नोट्स दे रहे हैं, तो क्या चाहिए आपको। दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं, रटवाया गया क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मेरे भाई। दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं सिनेप्स, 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 याद कीजिए, ये सब नोट्स में हमारा लिखा गया है। यूरो टू संबंध है, यूरो टू सर जी संबंध है वायु प्रदूषण से, मेरे भाई याद रखिएगा यूरो टू क्या है, एयर पॉल्यूशन से, ठीक ना मेरे प्यास। तो अम्ल वर्षा के कारण, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन ये सब है मेरे प्यास। तो अम्ल वर्षा के कारण एसओ टू, और ये क्या है, ग्रीन हाउस गैस, याद रखिए ये कार्बन मोनोऑक्साइड है, धुआं में पाया जाता है, ठीक ना। चलिए निम्न में से कौन सा त्रिगुणित है, त्रिगुणित है मेरे पास, तो फटाफट आपको बताना है। और मेरे भाई आप चैनल पे जरूर पहली बार आएंगे तो जरूर सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। दो महीना तीन महीना हमें दे दीजिए, हम आपको फर्स्ट डिवीजन अच्छा नंबर से एकदम मेरे पास तो गारंटी लेते हैं कि आपका आएगा, ठीक है। भूर्ण को पोस्ट मैथ हो या साइंस हो या जीके सॉरी सोशल साइंस हो, सब चीज़ हम दे देंगे, हिंदी संस्कृत सब।
देखिए प्यास तो ये अभिक्रिया एक दिया गया किस प्रकार का अभिक्रिया, तो देखिए इसमें क्या होता है ना कि आयनों का आदान प्रदान हो रहा है। जो ओ है मेरे प्यास तो देखिए एल के साथ जुड़ गया मेरे भाई, I F E को बाहर निकाल दिया। तो याद कीजिए हम आपको बताए थे कि वो ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी यौगिक के आयनिक यौगिक को क्या करता है ना, तो उसके यौगिक के प्यास तो विस्थापित कर उसका स्थान ग्रहण कर लेता है। देख रहे हैं एफ ई को विस्थापित कर दिया है और एल्युमिनियम अपने जुड़ गया मेरे भाई। तो ये किस प्रकार का अभिक्रिया है, तो ये सर जी विस्थापन अभिक्रिया है। आगे ध्यान देंगे, जिंकाइट किस धातु का अयस्क है, तो भाई नामे है जिंकाइट, तो सर जी जिंक का होगा, ठीक है। एल्युमिनियम का क्या होता है प्यास, तो बॉक्साइट। लोहा का क्या होता है, हेमेटाइट, याद रखिएगा। निम्नलिखित में कौन सा समीकरण संतुलित नहीं है? संतुलित समीकरण किसे कहते हैं, जिसमें प्यास तो बायां पक्ष और दायां पक्ष दोनों बराबर हो। देखिए दो गो हाइड्रोजन है, दो गो हाइड्रोजन है सर जी, दो गो क्लोरीन, दो गो है जी। देखिए ये दो हाइड्रोजन है प्यास तो इधर और दो गो ऑक्सीजन, यहाँ देखिए दो गो तो हाइड्रोजन है लेकिन ऑक्सीजन बेचारा सिंगल है, ठीक ना, तो ये संतुलित नहीं है। अब हम कहेंगे सर जी संतुलित करिए, तो हम संतुलित काहे करेंगे, ऑप्शन के अनुसार हमको लगाना है, ठीक ना। हाँ बोलता है कि निम्नलिखित में से संतुलित करें तो संतुलित कर देते हैं। <laughs> चेक करना था खाली, बायां पक्ष और दायां पक्ष बराबर नहीं होना चाहिए। अभिक्रिया एक दिया गया प्रश्न तो कौन से पदार्थ का उपाचयक हो रहा है, ठीक है, तो याद कीजिएगा ये सब क्वेश्चन आपको पढ़ाए हैं प्रश्न तो, ठीक ना, तो याद रखिएगा आयो का, यानी आयो कौन है सर जी, आई टू आयोडीन का। ध्यान दीजिए एल्युमिनियम का परमाणु संख्या बार बार हम बोलते हैं कि एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है, एल्युमिनियम का परमाणु संख्या फटाफट मेरे पास तो बताइएगा क्या होगा। एल्युमिनियम का परमाणु संख्या तेरह होता है, सिल्वर के परमाणु संख्या फोर्टी सेवन होता है, और सोना के बार बार पूछा जाता है पास तो सेवेंटी नाइन होता है, प्लेटिनम के पास तो सेवेंटी एट होता है, ठीक है, बार बार ये सब पूछा जाता है। लोहा के ट्वेंटी सिक्स होता है मेरे पास तो। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा जाता है सोडियम के ग्यारह होता है। इतना में से आपको एक एग्जाम मेरे पास तो जरूर आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा। सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में मेथिल ऑरेंज मिलाने देने पर विलयन का रंग कैसा परिवर्तित होता है, देखिए ये सब क्वेश्चन आपको आता है तो याद रखिएगा पीला, ठीक है जी, पीला। जैसे आप देखेंगे ऑरेंज किस कलर के होता है मेरे पास तो माजा, माजा याद कीजिए, ऑरेंज मतलब माजा सर जी, संतरा सर जी, तो संतरा कैसा होता है, पीला तरह के, तो पीला हो जाएगा। इतना सिंपल ट्रिक से आपको याद करना है, <laughs> ठीक ना। जब भी आपको आ जाए मेथिल ऑरेंज, तो ऑरेंज कैसा होता है सर जी, संतरा पीला टाइप का, तो पीला लगा देंगे बस, ये लो। और लास्ट क्वेश्चन पे आज तो बार बार बोल रहे हैं कि अगर आप चाहते हैं कि बोर्ड एग्जाम का तैयारी बहुत अच्छा से हो जाए कम समय में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा। और बहुत अच्छे अच्छे हमारे पास तो सिलेक्टेड क्वेश्चन आपको गेस के रूप में हम देंगे, लेना चाहिएगा तो इस नंबर पर जरूर आप लोग मैसेज कीजिएगा मेरे पास तो। हाँ वही बच्चा कीजिएगा जिनको दो सौ उनचास रुपया पे करना होगा, वरना परेशान मत कीजिए हमें। निम्नलिखित में से प्रबल क्षारक है, नौ महीना बीत गया है, तीन महीना और बीत जाएगा, उसके बाद आपको पछतावा होगा कि एक सर थे जो बोलते थे कि हमसे ले लो क्वेश्चन, हमसे ले लो क्वेश्चन। <laughs> तो नॉर्मल प्यास तो एन ए ओ एच हो जाएगा, ठीक है, तो तीस का बी नंबर। इस प्रकार प्यास तो आपको हम एक से तीस तक बहुत अच्छे अच्छे सिलेक्टेड क्वेश्चन हम लेके आए थे। आप इतना अगर याद करके एग्जाम में जाते हैं प्यास तो, तो इस एग्जाम में तो बनाइए कीजिएगा मेरे भाई, मेन एग्जाम में भी आप फोड़ डालिएगा, ठीक ना। यही सब क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। तो प्यास तो इसी प्रकार आप वीडियो देखना चाहते हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए और प्रतिदिन आठ बजे लाइव क्लास होता है उसमें भी जुड़िएगा, आपको एकदम मजा आएगा। मिलते हैं प्यास तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।